पुलिस उपादिक्षिक सदर रामचन्द ने कहा कि 11 जुन को प्रताप टॉकेस के पास प्रापर्टी जिलर्स दिलिप लाहोटी के आफिस पर कुछ व्यक्तियों ने हमला किया था और वहाँ से साड़े तीन लाक रुपे लूट लिये थे इस मामले में अनुसंधान किया तो सामने आया कि मालोला रोर निवासी पप्पू और पिसत्ति नरायन प्रजापत दिलिप लाहोटी के बीच जमीन की खरीद फरोग का मामला चल रहा था मगर एन वक्त पर दिलिप लाहोटी ने वह जमीन किसी और को बेच ली जिसके कारण पपू प्रजापत ने आकरोश में आकर अपने साथियों के साथ ये हमला किया था लूट के मामले में रामचंडर ने कहा कि इस बारे में अनुसंधान किया जा रहा है कि वहाँ से इन्होंने रुपे लूटे थे या नहीं लेके जाना बता गया और टीमें बढ़ा कि जब अनुसंधान सुल किया तब ये पता चला कि मालोला रोड है मालोला रोड पे कुई चार प्रजापत इसके आगे भी जमीन में रोड पे इसकी और पीछे भी जमीन इसकी है मगर उस जमीन में से चार प्रोड जो इसकी खातेदरी पुराणी जमीन में से इसने बेच दिये जो ये वापस पुने लेना चाहरा था इस दर्भान इसको ये पता चला कि दिलीब लावटी ने कुछ ज़्यादा प्रेसों के अंदर उस प्रोड को किसी और को करते हैं तब ये अपनी सिपट गाड़ी है उस सिपट गाड़ी के अंदर पहुंचे यारा बजे और सीधा इन्होंने अमला करके बेसबोड वग्यला करके मारपीट वग्यरा की मारपीट करने के बाद में ये वाँ से सीधे भागे जब ये उदिवपूर से निकले तब प साम को एरेश्ट कर लिया है और एक बार जो पैसे गए हैं उस अंदर्ज में पीसी रिमांड लेके अनुस अंदान जा रही है